नारायन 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 श्रीमद भागवत सप्तम इसकंद अथा चतूर्थो ध्यायह चवथा अध्याय हिरण्य कशिपु के अध्याचार और प्रहलाद के गुणों का वर्लन नाराद जी कहते हैं इरिष्ठिर जब हिरण्य कशिपु ने ब्रह्मा जी से इस प्रकार के अत्यंत दुरलब वर मांगे तब उन्होंने उसकी तपश्या से प्रसन्न होने के कारण उसे वेवर दे दिये ब्रह्मा जी ने कहा बेटा तुम जबर मुझे से मांग रहे हो वे जीवों के लिए बहुत ही दुरलब है परंदु दुरलब होने पर भी मैं तुम्हे वे सब वरभिये देता हूं नारद जी कहते हैं, ब्रह्मा जी के वरदान कभी चूठे नहीं होते, वे समर्ध एवं बगवद रूप ही है, वरदान मिल जाने के बाद प्रिन कशिकु ने उनके पूजा की, तद पश्चात प्रजापतियों से अपने इस्तुति सुनते वे वे अपने लोग को चले गए। ब्रह्मा जी से वरप राप करने पर इनके शिकु का शरीर, ठुवर्ण के समान, कांति मान, एवं हिष्ट पुष्ट हो गया, वो अपने भाई की मिल्तियों का इस्तुमर्ण करके बगवान से वेश करने लगा, उस महा देच्यने समस्त दिशाओं, तीनों लोकों, तथा द देवता, असुर, नर्पती, गंधर्व, गरूड, सर्प, सित्ध, चारण, विध्याधर, रिशी, पितरों के अधिपती, मनु, यक्ष, राक्षस, विसाच राज, प्रेत, भूत पती, एवं समस्त प्राणियों के राजाओं को जीत कर अपने वश्मे कर लिया, यहां तथ कि उस विश्व विजाई देट्या ने लोक बालों की शक्ति आविस्तान भी छेने लिए, अब वह नंदनवन आदे दिव्य उत्यानों के साउंदर्य से युक्त वर्ग में ही रहने लगा था, स्वयम विश्व कर्मा का बनाया हुआ इंद्र का भवन ही उसका निवास इस् इनों लोकों का साउंदर्य मूर्तिमान होकर निवास करता था, वह सब प्रकार की संपतियों से संपन्न था, उस महल में मूंगे की सेड़ियां, पन्ने की गर्चें, इसवटिक मनी की दिवारें, वैदूजे मनी के खंभे और मानिक की कुर्शियां की, रंग विरंगे अमान शयाएं, जिन पर मोतियों की जालरें लगी हुई थी, शो भाइबान हो रही थी, सरवांगे संदरी अपसर आएं, अपने नूपूरों से रुन जुन धनी करती हुई, रत्नमई भूमी पर इधर उधर टहला करती थी, और कहीं कहीं उसी में अपना संदर मुझ रेख लगने लगती थी, उस महेंद्र के महल में महा बली और महा मनस्वी हिरन्य कछिपू सब लोकों को जीत कर सबका एक छत्र सम्राट बनकर बड़ी सोतंतरता से विहार करने लगा, उसका शासन इतना कठोर था कि उससे भयवीत होकर देव दानव उसके चरणों की वंदना करते रहते थी, युदेश्थिर वह उत्कट गंडवाली मदीरा पीकर मतवाला कहा करता था, उसकी आँखें लाल-लाल और चड़ी हुई रहती थी, उस समय तपस्या, योग, शारीरिक और मानसिक बलका और इंडार था, ब्रह्मा, रिष्णु और महादेव के सीवा और सभी दे ले लेकर उसकी सेवा में लगे रहते, जब वह अपने पुर्शार्त से इंद्रासन पर बैट गया, तब युदेश्र, मिश्वावसू, तुम गुरू, तब हम सभी लोग उसके सामने गान करते थे, यहो, नारग जी महाराज की, कंदर्व, सिद्ध, रिशिगन, नित्याधर और अपसराएं बार-बार उसके स्तुति करते थे, फिदिश्चिर वह इतना तेजस्वी था, कि वर्नाश्रम धर्म का पालन करने वाले पुरुष, जो बड़ी-बड़ी दक्षिना वाले यग्य करते, उनके यक्यों की आहुत से वह स्वयम छीन लेता, प्रित्वी के सातों द्वीपों में उसका अखंड राजिय था, सबी जगह बीना ही जोते बोये धर्ती से अन्न पैदा होता था, वह जो कुछ चाहता अंतरिक्ष से उसे मिल जाता, तथा आखाश उसे भांदी-भांदी की आश्चे जनक वस्त मे दिखा दिखा कर उसका मनोरंजन करता था, इसे प्रकार खारे पानी, सुरा, घृत, एक्षोरस, दधी, दुग्ध और मीठे पानी के समुद्र भी, अपनी पत्नी नदियों के साथ, तरंगों के द्वारा उसके पास रत्न राशी पहुँचाया करते थे, परवत अपनी घादियों के रूप में उसके लिए खेलने का इस्थान जुटाते और व्रक्ष सब रीदों में भूलते भलते, वह अकेलाई सब लोकपालों के निविन्नकुणों को दारण करता था, इस प्रकार दिख विजई और एकच्छत्र सम्राथ होकर, वह अपने को प्रिय लगने वाले विशेयों का स्वचंड उप भोग करने लगा, परण इतने विशेयों से भी उसकी त्रिप्ति न हो सकी, क्योंकि अंततह वह इंद्रियों का दास ही तो था, विदिष्ठिर इस रूप में भी वह भगवान का वही पाश्र है, जिसे सनकाजिकों ने शाप दिया था, वह अईश्वरी के मद से मतवाला हो रहा था, तता गमंड में चूर होकर, शास्त्रों की मरियादा का उलंगन कर रहा था, देखते ही देखते, उसके जीवन का बहुत साथ समय पीत गया, उसके कठोर शासन से सब लोक और लोकपाल घबरा गए, जब उन्हें और कहीं किसी का आश्र ने मिला, तब उन्होंने भगवान की शर्ण ली, उन्होंने मनी मन कहा, जहां सरवात्मा, जगरीश्वर, स्रीहरी निवास करते हैं, और जिसे प्राप्त करके, शांत एवं निर्मल, सन्यासी महात्मा तिर लोटते नहीं, बगवान के उस परमधाम को हम नमस्कार करते हैं, इस भाव से अपने इंद्रियों का सयम और मन को समाहित करके, उन्होंने खाना पीना और सोना छोड़ दिया, तथा निर्मल हर्दय से बगवान की आरादना की, एक दिन उन्हें मेग के समान, गंभीर, आकाशवानी सुनाई पड़ी, उसकी ध्वनी से दिशाएं गूंज उठी, दादूओं को अभय देने वाली परवानी यहों थी, सेश्ट देवताओ, दरो मत, तुम सब लोगों का कल्यान हो, मेरे दर्शन से प्राणियों को परमकल्यान की प्राक्ति हो जाती है, इस नीच देट्य की दुष्टता का मुझे पहले से ही पता है, मैं इसको मिटा दूँगा, अभी कुछ दिनों तक समय की प्रतिक्षा करो, कोई भी प्राणी जब देवता, वेर, गाय, रहमन, साधू, धर्म और मुझे से दिश करने लगता है, तब शीग रही उसका विनाश हो जाता है, यदा देवेशू, वेवेशू, गोशू, विप्रेशू, साधूशू, धर्मे मईच विद्वेशू, सैवा, आशू, विनश्यति, जब यह अपने वैरहीन, शांत, और महात्मा, पुत्र, प्रहलाद से द्रोह करेगा, उसका अनिश्ट करना चाहेगा, तब वर के कारण, शक्ति संपन्न होने पर भी, इसे मैं अवश्य मार डालूँगा, नारद जी कहते हैं, सब के हुड़ाई में ज्यान का संचार करने वाले भगवान ने जब देवताओं को यह आदेश गिया, तब वे उन्हें प्रणाम करके लोच आए, उनका अरा उद्वेग मिट गया, और उन्हें ऐसा मालूम होने लगा, कि हिरण्यकशिपू मर गया, युदिष्ठिर दैत्यराज हिरण्यकशिपू के बड़े ही विलक्षन चार पुत्र थे, उनमें प्रहलाद ज्योतो सबसे चोटे थे, परन्त गुणों में सबसे बड़े थे, वे बड़े संत सेवी थे, ब्रहमन भाक्त, सोम्य सभाव, सत्य प्रतिक्य एवं जितेंद्रिय थे, तथा समस्त प्राणियों के साथ अपने ही समान समता का बर्ताव करते, और सब के एका मात्र, प्रिय और सच्चे इतेशी थे, बड़े लोगों के चरणों में सेवक की तरह जुब कर रहते थे, गरीबों पर पिता के समान स्नेह रखते थे, बराबरी वालों से भाई के समान प्रेम करते और गुरुजनों में भगवत भाव रखते थे, मित्या, धन, साउंदारिय और कुली नता से संपन्न होने पर भी घमंड और खेकडी उने चू तक नहीं गई थी, बड़े बड़े दुखों में भी वितनिक भी गबराते न थे, लोक परलोक के विशेयों को उन्होंने देखा सुना तो बहुत था, परन्तु वे उन्हें निश्चार और असत्य समझते थे, इसलिए उनके मन में किसी भी वस्तो की लालसा न थी, इंद्रिय, प्राण, शरीर और मन उनके वश में थे, उनके चित्त में कभी किसी प्रकार की कामना नहीं उठती थी, जन्म से असुर होने पर भी उनमें आसुरी संपत्ति का लेश भी नहीं था, जैसे भगवान के गुणानंत हैं, वैसे ही प्रहलाद के सेष्ट गुणों की भी कोई सीमा नहीं थी, महात्मा लोग सदा से उनका वर्णन करते और उन्हें अपनाते आये हैं, तदा पिक वे आज भी जयों के त्यों बने हुए हैं, युदिश्ठिर, यहों तो देवता, उनके शत्रू हैं, परन्तु, फिर भी भक्तों का चरित्र सुनने के लिए, जब उन लोगों की सभा होती है, तब वे दूसरे भक्तों को प्रहलाद के समान कहकर, उनका सम्मान करते हैं, फिर आप जैसे अजात शत्रू भगवद भक्त उनका आदर करेंगे, इसमें तो संदेह ही क्या है, उनकी महिमा का वर्णन करने के लिए, अगणित गुणों के कहने सुनने की आवश्यक्ता नहीं, केवल एक ही गुण, भगवान श्री कृष्ण के चरणों में स्वाथाविक जन्मजाद प्रेम उनकी महिमा को रसत करने के लिए पर्याप्त, विदिष्ठिर प्रहलाद बच्पन में ही केलकुर छोड़ कर, भगवान के यान में जडवत सन्मय हो जाया करते, भगवान श्री कृष्ण के अनुग्रह रूप ग्रहने, उनके हुद्य को इस्तोकार गिंच लिया था, कि उन्हें जगद की कुछ सुद्बुद्न भी न रह दी, कृष्ण ग्रह ग्रहित आत्मा नवेद जगदी प्रिशां, उन्हें ऐसा जान पड़ता कि बगवान मुझे अपनी गोद में लेकर आलेंगन कर रहे हैं, इसलिए उन्हें सोते, बैखते, खाते, भीते, चलते, भिरते और बातशित करते समय भी इन बातों का ध्यान बिलकुल ने रहता। कभी-कभी बगवान मुझे छोड़कर सेले गए, इतने भावना में उनका रदय इतना डूब जाता कि वे जोर-जोर से रोने लगते। करने का अनुभव करके जोर से गाने लगते। कभी उत्त को हो बेसुरा चला पड़ दे। कभी-कभी लोकल अच्चा का च्याग करके प्रेम में चटकर नासिने भी लगते थे। कभी-कभी उनकी रिलाके चिंतन में इतने तन्दीन हो जाते हैं कि उन्हें अपनी याद ही करने करने लगते। कभी बीतरी बीतर मगवान का कोमल संथ पर्ष अनुभव करके आनत में मगनों जाते। पच्चुप चाप शांत में तैशिए लगते। पुदसमें उनका रोम रोम उलकित्व उत्ता अधुकुले नेत्र अविचल प्रेम और आनन्द के आंत्मों से भा भागमान श्रीकृष्ण के चरन कबलों के यह बक्ति अतिंचन बगवत प्रेवी मात्माओं के संग से इस प्राक्त होती है। इसके द्वारा में स्वयम को परमानन्द में मगन रहते ही थे। जिन बेचारों का मन पुजंग के कारण अत्यंत दीन नीन हो रहा था। उन्हे भी बार बार शांती प्रदान करते हैं। विदिश्चिर प्रहलाद बगवान के परमत्रेवी भक्त परमभाग्यवान और उंची कोटी के मात्मा से। इरण्यकर्शिपू ऐसे सादू कुत्र को भी अपराली बदलाकर उनका अनिश्च करने की चेश्चा करने लगा। अब हम आप से यह जानना चाहते हैं कि इरण्यकर्शिपू ने पीता हुकर भी ऐसे शुत्र रए महात्मा सुत्र से रोत्यों किया। पिता तो अबाव से ही अपने पुत्र से प्रेम करते हैं। यह कोई बुलता काम करता है। तो वे उसे शिक्षा देने के लिए ही दाणत करते हैं। शत्रु की तरह वैर विरोध तो नहीं करते। फिर प्रहलाद जी जैसे अनुकूल, सुद्ध, रए, एवन गुरुजनों में बदवत बाव करने वाले पुत्रों से खला कोई द्वेश्ट करी कैसे सकता है। नारद जी आप सब कुछ जानते हैं। हमें यह जान कर पड़ा फुत्रों हो रहा। जी जाने वेश्ट के कारण पुत्र को माल डालना जाहां। आप रुपा करके मेरा यह है। फुत्रों सांत की। नारायन, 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 नारायन,